Hi everyone, SSC MTS 2024 की नोटिफिकेशन कल जो है वो रिलीज़ कर दी गई है, यानी कि 27 जून को। अब इसमें जब हमने बच्चा ये लाइव नोटिफिकेशन आपके सामने इसको लेकर आए थे तो आप में से दो तीन बच्चों की बहुत ज़्यादा क्वेरीज थी कि क्या मैम अब फ़ोटो आपका जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होता है उसको अपलोड करना होता है स्कैन करके, वो नहीं करना है या फिर वो करना है लाइव अब आपका होता है। और दूसरा एक क्वेश्चन और भी थे कि क्या एमटीएस के लिए अब दो दो बार FORM आपके फिल करने होंगे, एमटीएस की पोस्ट जो होती है और आपकी हवलदार की जो पोस्ट आती है उसके लिए। तो आप सबके लिए इन्हीं क्वेश्चंस के आंसर्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। 27 जून से SSC MTS 2024 जो है वो आपका फॉर्म फिलिंग शुरू हो जाएगी। इसके अंदर जो आपकी टोटल बच्चा यहाँ पर देखेंगे वैकेंसी है वो 4887 वैकेंसीज आपकी एमटीएस मल्टीटास्किंग कैटेगरी के अंदर है और 3439 जो है वो हवलदार की पोस्ट के अंदर है, जो काफी अच्छी वैकेंसी इस बार आप सबके सामने लेकर आया है SSC MTS. डेट जो है वो 27 जून यानी कल से स्टार्ट हो चुका है फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसीजर। लास्ट डेट आपकी 31 जुलाई जो है वो रहने वाली है। उसके बाद बच्चा आपका एक आठ यानी कि एक अगस्त जो है वो आपका फीस पेमेंट का आखिरी दिन होगा और 16 और 17 जो आपका यहाँ पर अगस्त है बच्चा वो आपका करेक्शन विंडो ओपन रहेगी। एग्जाम डेट आपकी अक्टूबर और नवंबर 2024 इसमें फाइनलाइज करी गई है कि इस मंथ में आपके जो एग्जाम है वो कंडक्ट कराए जाएंगे। एजुकेशन इसमें आप सबको पता है केवल आपको टेंथ पास चाहिए और ये टेंथ पास आपका एक आठ दो हजार चौबीस से पहले पहले आपके हाथों में <coughs> रिजल्ट हो, ठीक है। एज की अगर बात करें तो जो एमटीएस नॉन टेक्निकल कैटेगरी है एमटीएस के पदों के लिए 1825 है और जो हव... <coughs> सॉरी हवलदार की जो पोस्ट है उसके लिए 18 से 27 जो है वो एज रखी जाएगी और जो ये एज काउंट होगी वो एक आठ दो दो हजार चौबीस से ही होने वाली है। अब आपके सवाल का जवाब देते हैं, सॉरी, क्या फोटो लाइव अपलोड अब होगा या फिर नहीं? तो देखो फोटो के लिए आपका यहाँ पर सबके सामने <coughs> सॉरी देखो अब यहाँ पर बच्चा एमटीएस की ये नोटिफिकेशन है, इसके पैरा नंबर 10.2 पर अगर आप जाओगे तो वहां से आपको एक इंफॉर्मेशन मिलेगी। इंफॉर्मेशन आपके पास ये है कि भाई इसमें बताया हुआ है कि एप्लीकेशन FORM आपका कैसे भरना है। एक तो इन्होंने साफ-साफ कहा गया है पैरा नंबर 10.2 में कि आपका अगर पुराना ओटीआर है पुराने वाली साइट पे तो वो फंक्शन में अब नहीं है, आपको नई वेबसाइट ssc.gov.in पर जाकर नया ओटीआर जो है वो अपना पहले रजिस्टर करना होगा। उसके बाद आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर जो कि आपकी यूजर आईडी भी होगी और आपके पास क्या आएगा, आपके पास बच्चा पासवर्ड आएगा।
वो आप लॉगिन करेंगे। उसके बाद आप SSC MTS 2024 notification, जिसको फॉर्म फिलिंग के लिए आप एप्लीकेबल होंगे, देखो लिखा हुआ है बच्चा, for applying the candidate is not required to have a pre existing photograph of himself और हरसेल्फ। मतलब आपको जो पासपोर्ट साइज फोटो आप पहले स्कैन करते थे फिर उसको अपलोड करते थे, उनकी जरूरत अब नहीं है। The application module has been designed to capture a photograph of the candidate filling up the <coughs> application form. For this purpose, the candidate has to stand sit before the camera and the computer और मोबाइल जहां से भी आप फॉर्म फिल कर रहे हो। When prompted by the application module and follow the following instructions while capturing live photograph. अब आपका लाइव ही फोटो सेशन हो जाएगा। Find a place with the good light, जहां पर अच्छी लाइट हो, प्लेन बैकग्राउंड हो। इंश्योर करना कैमरा जो है वो आई लेवल, ठीक है, बिफोर टेकिंग द फोटो, बिल्कुल सामने आपका सीधा मुंह दिखना चाहिए। Position himself, uh, directly in front of the camera and look straight ahead, बिल्कुल सीधे आपको यहाँ पर देखना है। आपको इंश्योर करना है कि जो फेस है वो आपका fully inside the red rectangular, जो उनका आपका पूरा का पूरा क्राइटेरिया वो होता है। Uh, delineated by the camera and that is the neither too close nor too far. It should cover the area fully and no part of the face should be outside the rectangle. ठीक है कि किसी के कान बाहर जा रहे हैं, किसी का सर बाहर जा रहा है, नहीं, आपको इस हिसाब से करना है कि जो रेक्टेंगल इनका है उसी के अंदर आपका मुंह रहे। Candidate should wear a cap, mask shouldn't wear, नहीं पहननी है कोई कैप, कोई मास्क, कोई ग्लास, कोई आपका चश्मा, ठीक है, ईयरफोन, हेडफोन, जब आप ये फोटो ले रहे हो। तो यहाँ से ये जवाब आप सभी को मिल गया है कि आपका अब लाइव फोटो यहाँ पर अपलोड होगा। The candidate in the examination should, as per the photograph in the application form, the candidate should ensure that the photograph captured is clear without cap and without chashma, ठीक है, और, uh, in no case should the candidate capture the photograph for his and her pre-existing photograph. Uh, all such applications where the photograph of his and her pre-existing photograph is captured will be rejected. ध्यान रखना, अगर वो पासपोर्ट साइज फोटो आपने दिखाया तो आपका वो खुद ब खुद रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपका लाइव फोटो सेशन होगा। सबसे पहला जवाब आपको यहाँ पर मिल गया होगा। आई होप अभी आपका बिल्कुल क्लियर होगा।